नमस्कार दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ जो Himachal Pradesh State Electricity Board ने जो पोस्टें निकाली हैं टीममेट और जूनियर हेल्पर्स की, तो उसके बारे में हम बात करेंगे किस तरह से उसका सिलेबस रहेगा, क्या उसकी नोटिफिकेशन है, कौन-कौन से पर्सनस एलिजिबल होंगे और किस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो, सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे। तो first of all it's my request to all of you, अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरे अपकमिंग वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। इस तरह की वीडियो मैं बनाता रहता हूँ और आपको किसी भी जो मेरा वीडियो होता है उसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो, हम पूरा डिस्कस कर लेते हैं। पहले तो हम नोटिफिकेशन के बारे में देख लेते हैं। तो जो चार छः को आई थी नोटिफिकेशन, चार जून को, तो इसमें देख सकते हैं आपकी पंद्रह सौ पोस्टें जूनियर टीममेट्स की निकली हुई हैं और तीन सौ बानवे पोस्टें जो हैं वो जूनियर हेल्पर सब स्टेशंस की निकली हुई हैं। और इनका क्या है, फिक्स कंट्रेक्चुअल इनरोलमेंट में निकली हुई हैं। तो टीममेट्स को, को कितना दिया जा रहा है यहाँ पे, अठहत्तर सौ पच्चीस रुपये दिए जा रहे हैं, ठीक है। तो इन पोस्ट को कोविड नाइन्टीन की वजह से विड्रॉ कर लिया गया था, बट इसकी वजह से फिर दोबारा किया गया है, दोबारा से फ्रेश जो एप्लीकेशन इनवाइट की गई है, तो आपको दोबारा से फॉर्म भरना होगा। अगर पहले का आप भर चुके हो तो आपको दोबारा से फॉर्म भरना पड़ेगा। Now fresh application on the form proforma are hereby invited by the electricity board filling up of the eighteen hundred ninety two post of various categories. तो इसमें से पंद्रह जूनियर्स टीममेट्स की पोस्ट है और तीन सौ बानवे पोस्ट है, वही सेम है। और इसका जो अमाउंट है इन्होंने बढ़ा दिया हुआ है, वो कर दिया हुआ है अभी eighty one hundred fifty rupees per month under the Himachal Pradesh State Electricity Board Limited strictly as per the R N P rules के अकॉर्डिंग ये कर रही हैं, ठीक है। आप जो डिजायर्ड कैंडिडेट है, need to candidates need not submit separate application form for the post of unit teammate and helper, इनके दोनों के लिए अलग अलग फॉर्म नहीं भरना है। That is may submit one application form for the both post by giving the preference to the post. एक ही फॉर्म पे आप दोनों को प्रेफरेंस दे सकते हो यहाँ पे, तो एक ही फॉर्म में आप दोनों की प्रेफरेंस दे के भी भर सकते हो। और आप देख सकते हो यहाँ पे the desired candidates can submit their application form at any of the following three offices through post only on or before बीस सात दो हज़ार बीस, मतलब आपको ये बीस जुलाई से पहले आपको सबमिट करना है। However for the candidates residing in the Lahaul Spiti district and Kinnaur, Pangi and Bharmour sub district of the Chamba district and the Doda Kwar sub district of the Shimla district of Himachal Pradesh, last date is, तो इसके लिए जो लास्ट डेट रखी है इन्होंने वो इन्होंने कर दी हुई है यहाँ पे।
चार आठ दो हज़ार बीस मतलब चार अगस्त तक आप अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ पे तीन स्टेशन दे रखे हैं, एक, दो, तीन, जो भी आपको नियरेस्ट रहता है उसके लिए आप अप्लाई करोगे। जैसे कांगड़ा वाले जो है वो धर्मशाला के लिए सेंड करेंगे, ठीक है? मंडी और नियर बाय कुल्लू वाले मंडी में कर सकते हैं, ठीक है? और एक शिमला है तो किन्नौर और शिमला वाले या फिर बिलासपुर वाले शिमला सेंड कर सकते हैं। तो इस तरह से ऊना वाले भी इधर कांगड़ा के लिए भेज सकते हैं। तो ये था कहाँ पे आपने फॉर्म भरना है। अभी हम बात कर लेते हैं कि पोस्ट का जो कैटेगरी ब्रेकडाउन है वो किस तरह से रहेगा। तो इसमें जर्नल की 496 पोस्ट हैं और जर्नल की इकोनॉमिकल बैकवर्ड सेक्शन में जो इनकी पोस्टें हैं, एक्स सर्विसमैन की सॉरी 130 पोस्टें हैं। जर्नल की स्पोर्ट्स कोटे में 42 पोस्टें हैं, जर्नल की बार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर में 17 पोस्टें हैं, ओबीसी अनरिजर्व की 191 पोस्टें हैं, ओबीसी बीपीएल और अंत्योदय की 47 पोस्टें हैं, ओबीसी एक्स सर्विसमैन की 32 पोस्टें हैं, एससी अनरिजर्व की 233 पोस्टें हैं, एससी अंत्योदय बीपीएल की 40 पोस्टें हैं, SC ward of freedom fighter की 10 पोस्टें हैं, एससी एक्स सर्विसमैन की चौंतीस पोस्टें हैं, एसटी अनरिजर्व की 42 पोस्टें हैं, एसटी बीपीएल और अंत्योदय की 14 पोस्टें हैं, एसटी एक्स सर्विसमैन की 27 पोस्टें हैं और इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन अनरिजर्व की 145 पोस्टें हैं। टोटल 1500 पोस्टें हैं ये। और इसी तरह से अगर हम station sub station helper union helper की हेल्प बात करते हैं तो इसमें 392 टोटल पोस्ट है, तो उसका जो डिवीज़न है इस तरह से दे रखा है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो। अब हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए जो सिलेक्शन होगी वो किस बेसिस पे होगी। तो first of all matric pass होना चाहिए, क्योंकि ये परसेंटेज बेस पे सिलेक्शन होने जा रही है। तो अगर हम बात करते हैं डिजायरेबल क्या होना चाहिए, preference will given to the candidates who possesses ITI certificate in the wireman और electrician trade done through the regular course from an institute recognized by HP government or the National Trade Certificate one of, of the one year board based training MMFT along with the advanced modular course of the first six months of second year and special module for six months in the second year in the sector of electrical trade through COE and institute recognized by HP government. तो इस तरह से रेगुलर मोड में आपकी जो आईटीआई होनी चाहिए और नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट होना चाहिए, जिसमें आपको जो इन्होंने ट्रेनिंग मेंशंस की हुई है ये ट्रेनिंग आपने की होनी चाहिए। चलो नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं ये, नेक्स्ट इन्होंने इसका थर्ड क्लॉजेस दिया हुआ है, the candidate will be submit the complete course of ITI certificate in the last date of the submission of application for the post of unit teammate and unit helper station. Third इसमें दे रखा है candidates must be citizen of India, India का सिटीजन होना चाहिए और should be bonafide of Himachali, और candidates shall be eligible for the appointment of class fourth. तो ये आ गया। उसके बाद एज, तो एज आप देख सकते हो इसमें age applicant should be between eighteen to thirty, अठारह से तीस के बीच की एज है इसमें, एज पर ऑन एक चार दो हज़ार बीस, मतलब इससे पहले पहले वो अठारह से तीस के बीच का होना चाहिए। और इसमें upper age limit is relaxable by five year for candidate belonging to schedule caste, tribe and other backward classes, तो पाँच साल का इसके लिए रिलैक्सेशन है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं इसके लिए मोड ऑफ सिलेक्शन। तो total selection process is hundred marks with following distribution. तो इसमें जो सौ मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होना है जो होगा मेरिट बेसिस पे, उसका डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से होगा तो वो भी मैं बता देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हो इसमें दो पार्ट किए हुए इन्होंने। First part mark obtain in the matric to be awarded on the pro rata basis, जो आपकी परसेंटेज होगी उसके बेसिस पे इसको ये देंगे। तो साठ मार्क्स हैं इसके, जैसे मान लो आपको साठ मार्क्स हैं इसके, जो जितने परसेंटेज के हिसाब से आपको डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट पच्चीस मार्क्स जो हैं वो आईटीआई के हैं, इन द वायरमैन और इलेक्ट्रिकल की होनी चाहिए, और specialised module of six month in second year में होना चाहिए, जो दो चीज़ उन्होंने मेंशन की हुई है। तो इस तरह से आपके 85 मार्क्स ये हो गए। और नीचे चलते हैं, आप भी ये बताते हैं कि नेक्स्ट पंद्रह मार्क्स किस तरह से हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो पंद्रह मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा इसमें वो किस तरह से रहेगा। तो इसमें देख सकते हैं पंद्रह मार्क्स का जो डिस्ट्रीब्यूशन है, फर्स्ट है belonging to the notified backward area, एक नंबर मिलेगा इसको, जो कि कंसर्न एस डी और तहसीलदार बनाता है। सेकंड है लैंडलेस फैमिली, तो इसके टू मार्क्स हैं, जो भी कंसर्न तहसीलदार और एस डी ओ से बनाया जाता है, ठीक है। आप अपनी जो एस डी एम ऑफिस होता है वहाँ से बना सकते हो। थर्ड है नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट, इसके ढाई मार्क्स हैं। और उसके बाद फोर्थ नंबर पे है differently abled persons with the more than forty percent, तो ये तो फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए है, तो जो कि फैमिली एंड हेल्थ डिपार्टमेंट बनाता है। Next N S C, N S S या फिर एन सी सी का जो अगर सर्टिफिकेट है तो उसका भी एक नंबर मिलेगा यहाँ पे। उसके बाद सिक्स नंबर पे है बी पी एल फैमिली को यहाँ पे जिसकी इनकम चालीस हज़ार से कम है उसको ढाई मार्क्स दे दिए जाएंगे यहाँ पे। विडो, डिवोर्सी और डिस्प्यूट और सिंगल वुमेन्स को डेढ़ मार्क्स मिल जाएगा, जो कि उसको सर्टिफिकेट प्रोवाइड करवाना होगा। नेक्स्ट सिंगल डॉटर और ऑपरेन को एक मार्क्स। और नाइन्थ नंबर पे यहाँ पे दे रखा है experience up to the five year, तो उस, उसमें आपको टू पॉइंट फाइव मार्क्स दे जाएंगे, एक साल के लिए आपको पॉइंट फाइव मार्क्स अलॉटेड किए जाएंगे। तो इस तरह से पंद्रह मार्क्स यहाँ पे बनते हैं। तो टोटल आपके हो गए हंड्रेड मार्क्स, जिसमें सिक्सटीन मार्क्स आपको मैट्रिक जो मैट्रिक की परसेंटेज उसमें दिए जाएंगे, ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपको आईटीआई के लगेंगे और पंद्रह मार्क्स का मैंने डिस्ट्रीब्यूशन बता दिया है। फिर भी आपको इसमें कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, और कौन सा सर्टिफिकेट कहाँ से बनाना है वो भी आप मुझसे कंफर्म कर सकते हो। तो इस तरह से आपने ये पंद्रह मार्क्स के लिए अपने सर्टिफिकेट तैयार रखने हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो प्रोफॉर्मा दे रखा है ऑफिशियल वेबसाइट पे, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हो और उसको इस साइट से डाउनलोड करके आप उसको फिल करके आपको भेजना होगा। Next application be submitted in the prescribed form. It may be downloaded from the official website or this this in or the candidate may contact the nearby subdivision office of electricity board obtaining the proforma free of cost. जो नियर बाई इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट के ऑफिस होते हैं, sub division office, S D office, वहाँ से फ्री में ये ले सकते हैं। वहाँ से भेजना क्या क्या है इसमें साथ में, तो सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज भेजनी है to be send with the application forms. First matric certificate showing the detail marks of obtained. Second भेजना क्या है इसमें, आईटीआई का सर्टिफिकेट भेजना है आपने। थर्ड इसमें कैटेगरी का। और नेक्स्ट हम बात करते हैं तो one passport size recent photograph भेजना है और आधार कार्ड की कॉपी भेजनी है। और डॉक्यूमेंट जो होंगे original and self attested copies जो है issued by the competent authority जो पंद्रह मार्क्स के लिए है वो भी आपने साथ में रखनी है। और हंड्रेड रुपये फ़ीस लगेगी जनरल कैटेगरी के लिए और फिफ्टी रुपीज़ फ़ीस जो रहेगी वो एससी और एसटी और अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए रहेगी। और फीस के लिए आपने क्या करना है, बैंक ड्राफ्ट बनाना है जिसका आपको यहाँ पे the fees में भी ऑल्सो भी पेड और deposit through the R C NEFT और इसके थ्रू भी आप पे कर सकते हो। इसका उन्होंने डिटेल यहाँ पे दे रखा है। State Bank of India main branch near Kali Bari temple the Mall Shimla in the favour of H P state electricity board limited against account number this and I F C code यहाँ पे देखा है। तो आप निफ्ट भी कर सकते हो और या फिर बैंक ड्राफ्ट भी बना सकते हो। और payment through cash bill not be accepted नहीं होगी और जो आप निफ्ट करोगे उसकी रिसिप्ट साथ में लगा सकते हो। Female candidate shall be exempted from the application fees, तो जो फीमेल कैंडिडेट है जो सरकार ने बोला हुआ है उनसे नहीं ली जाएगी फीस, तो उनको इससे एग्जेम्प्टेड किया जा रहा है। नेक्स्ट जनरल इंस्ट्रक्शन दे रखी है इन्होंने, candidate must apply on the prescribed application form, उसी फॉर्म पे वो भेजे और only one application should be send in, एक लिफाफे में एक ही एप्लीकेशन सेंड करें। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने सारी डिटेल्स आपको बता दी है। और आपको अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम है, आप किसी टॉपिक के या कोई चीज़ आपको नहीं पता चल रही है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। ये आपको फ़ोन नंबर दे रखे हैं, इन फ़ोन नंबर पे आप कॉल कर सकते हो और किसी भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप इन इनसे बात कर सकते हो चीफ इंजीनियर से, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर ली जाएगी।
Thank you. ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। और एक चीज़ और मैं बता देता हूँ आपको, प्रोफॉर्मा जो है वो अगर नहीं मिल रहा है तो आप मुझे ईमेल आईडी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको सेंड कर दूंगा, आप प्रिंट ले सकते हैं। ये इसका प्रोफॉर्मा है, मैं आपको इसको सेंड कर दूंगा, और नहीं तो आप साइट से भी डाउनलोड कर सकते हो, मैं इसको सेंड कर दूंगा, आप प्रिंट ले लीजिए ईजिली आपको, या फिर शॉप पे भी आपको मिल जाएगा, पर शॉप पे आपसे ज़्यादा पैसे ले सकते हैं। तो आप यहाँ से डाउनलोड करें और दस रुपये का प्रिंट लेके सेंड कर दीजिए। तो ये मैं प्रोफॉर्मा आपको भेज दूँगा अगर नहीं मिल रहा है आपको, ठीक है। और इसका फ़ोटो एक प्रिंट लेने के बाद फ़ोटो कॉपी करके भी आप लगा सकते हो। तो ये था आज का वीडियो, thank you.